जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Education Palampur के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। तो आज हमारी जो क्लास है वो सेकंड क्लास रहेगी। इसमें हम बच्चों सीखेंगे कि क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करने हैं, ठीक है, जो कि साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज से जुड़े हुए सवाल हैं, तो वो किस प्रकार से जुड़े हुए हैं, तो हम उन क्वेश्चंस को अपने साथ साथ में जो है वो लगाएंगे। तो ये पहला टॉपिक आपका आ गया है साधारण ब्याज, जिसके बारे में मैं आपको पिछली ही वीडियो में या पिछली ही क्लास में आपको डिटेल दे चुका हूं। और हम इसके आगे अब इसके जो प्रॉपरली स्टेप्स हैं वो करेंगे। तो आपने ध्यान से सुनने हैं इन स्टेप्स को और प्रॉपरली जो है इनको क्वेश्चंस को लगाना है। तो पहला सवाल है आपका कि साधारण ब्याज से जुड़ा हुआ है ये प्रश्न। पांच सौ रुपए की धनराशि है जो कि दस प्रतिशत साधारण ब्याज की दर पर तीन वर्ष के लिए उधार दी गई, उसका साधारण ब्याज ज्ञात करना है। तीन सालों के लिए उधार दी गई है दस परसेंट पर पांच सौ रुपया। बहुत ही सिंपल साधारण प्रश्न है। पांच सौ रुपया कितने टाइम के लिए दिया है? तीन साल के लिए। कितने परसेंट पर? तो सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने एक साल का ब्याज निकालना है। कितने समय का? एक साल का। तो इसलिए उसका दस परसेंट निकाल लिया तो कितना हो गया? पचास रुपए। तो यानी कि एक साल में हमें पचास रुपए ब्याज मिलता है, तो तीन साल में कितना मिलेगा? डेढ़ सौ रुपये। तो साधारण ब्याज कितना आएगा? डेढ़ सौ रुपये आएगा। और अगर उन्होंने कुल धन पूछा होता कि वो कुल धन कितना चुकाएगा, यानी कि वो उधार जो लिया है, ठीक है, तो वो देगा amount is equal to simple interest plus principal. तो Simple Interest हो गया उसका डेढ़ सौ रुपया और उधार जो लिया था वो उसने लिया था पांच सौ रुपया, तो टोटल हो गया साढ़े छह सौ। कितना हो गया बच्चों? साढ़े छह सौ रुपया जो है वो उसने उधार लिया था। अच्छा चलो एक और क्वेश्चन करते हैं, हम इस क्वेश्चन को देखते हैं। साधारण ब्याज की किस वार्षिक दर से छह सौ रुपया दस वर्ष में साधारण ब्याज एक सौ बीस रुपये हो जाएगा? यानी कि ब्याज दिया हुआ है मगर किस वार्षिक दर, वार्षिक दर का मतलब रेट आपको फाइंड आउट करना है। तो रेट हम निकालेंगे तो सबसे पहले हमें Simple Interest का फॉर्मूला पता होना चाहिए बेटा, P into R into T ओवर हंड्रेड होता है। ये फॉर्मूला तो दिमाग में रख लेना है। ब्याज कितना बोला है? एक सौ बीस रुपए, इसलिए ब्याज की जगह एक सौ बीस आ गया। मूलधन यानी कि प्रिंसिपल कितना दिया है? छह सौ रुपया। रेट हमें निकालना है, टाइम हमें दस साल दिए हैं, ओवर हंड्रेड, जीरो से जीरो गया तो आर इज इक्वल टू एक सौ बीस बटा छह गुना दस, जीरो जीरो गया, छह दूनी बारह, तो रेट कितना आ जाएगा बच्चों? दो परसेंट। कितना आ जाएगा? दो परसेंट। तो इस प्रकार के क्वेश्चंस होते हैं जो कि मिस होता है, यानी कि इसमें जो है क्वेश्चन में रेट मिस था तो रेट निकालने को आ गया, तो टाइम गिवन था। अगर टाइम गिवन होता तो इसी प्रकार से हमने रेट निकाल लेना था। <clears throat> एक और क्वेश्चन देखते हैं हम। देखिए, पंद्रह सौ रुपए का धन छह प्रतिशत वार्षिक दर से पांच वर्ष के लिए उधार दिया गया। अवधि के अंत में मिश्र धन कितना होगा? मिश्र धन मतलब अमाउंट कितना होगा। तो पंद्रह सौ रुपया उधार लिया है, कितना दिया है जी? पंद्रह सौ रुपया। कितने टाइम के लिए? पांच साल के लिए। पांच साल के लिए। अब मुझे क्या पता पांच साल है, चलो एक साल का तो देखे, एक साल का ब्याज कितना लग रहा है? जीरो से जीरो गया, ठीक है जी, पंद्रह गुना अब छह कर लीजिए, ठीक है जी, नब्बे हो गए, ठीक है जी, नब्बे रुपये ब्याज लग रहा है। ध्यान से नोट करते रहना है सभी ने। अगर हमारा एक साल का ब्याज जो है वो कितना लग रहा है? नब्बे रुपये लग रहा है, <clears throat> तो फिर इसका मतलब पांच साल का कितना लगेगा? ठीक है, कितना लगेगा जी? पांच साल का गुना पांच कर लो, और क्या करेंगे, कितना हो गया? साढ़े चार सौ रुपया। कितना हो गया जी? साढ़े चार सौ रुपया। तो साढ़े चार सौ रुपया जो है वो ब्याज लग रहा है। तो इसमें पूछा है मिश्र धन। क्या पूछा है बेटा? मिश्र धन, जो कि ब्याज प्लस मूलधन के बराबर होगा। तो ब्याज और मूलधन के बराबर होगा, तो ब्याज हमारा हो गया साढ़े चार सौ, मूलधन कितना हो गया पंद्रह सौ, तो उन्नीस सौ पचास रुपए।
कितना होगा जी? उन्नीस सौ पचास रुपए। उन्नीस सौ पचास रुपए जो है वो मिश्र धन बनेगा। तो ये इसका हल होगा मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। इसी प्रकार से इसका अगला सवाल है, ध्यान से पढ़ना, ठीक है जी। ये पहला समझ लीजिए, तो ये इसका पहले का सोल्यूशन आ गया। दूसरा है ये, तो समझ लीजिए ये दूसरे का सोल्यूशन है। कोई धन तीन प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दस वर्ष में छह सौ पचास रुपए हो जाता है। क्या बोल रहा है? कोई धन है तीन साल की वार्षिक दर से दस वर्ष में छह सौ पचास रुपए हो जाता है, ठीक है। तो वे धन क्या है? धन मतलब प्रिंसिपल, मूलधन। बैंक वालों ने मतलब साढ़े छह सौ रुपया दे दिया दस साल के बाद तीन परसेंट का ब्याज लगा के, ठीक है, कोई बात नहीं। तो Simple Interest आपको मालूम है कि अमाउंट माइनस प्रिंसिपल के बराबर होता है, <clears throat> ठीक है। ऑप्शंस हो क्वेश्चन में तो, तो हम डायरेक्ट कर सकते हैं, अगर अब विदाउट ऑप्शन है तो ये ट्रेडिशनल मेथड ही करने पड़ते हैं। <clears throat> तो साढ़े छह सौ रुपया जो है वो ये रहा पी एस आई किसके बराबर होता है? P into R into T over hundred. तो पी इस साइड आ जाएगा तो प्लस का पी हो जाएगा। <clears throat> रेट आपका दस, अ, तीन और दस साल, ठीक है, पी इंटू दस गुणा तीन ओवर सौ, ठीक है बेटा। तो कितना हो जाएगा? जीरो से जीरो गया, three P over ten plus P is equal to six five zero, plus कर लो, दस एकम दस, दस और तीन तेरह पी ओवर सौ बराबर है पैंसठ। तेरह एकम तेरह, तेरह पंजे पैंठ, और पी इज इक्वल टू <coughs> मूलधन कितना आ गया बेटा? पैंसठ सौ। कितना आ गया जी? पैंसठ सौ। कैलकुलेशंस करना सीखनी है आपको, ठीक है। ये क्वेश्चंस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए इनको आपने रिवाइज करना है, इसी बेसिस पे आपका क्वेश्चंस होते हैं। नेक्स्ट एक और क्वेश्चन लगाते हैं, चलो। <clears throat> कोई धन साधारण ब्याज की दर पर पांच वर्ष में अपने आप का तीन बटा दो, कितना है? तीन बटा दो है, ये थर्टी टू टाइम्स नहीं है, तीन बटा दो है, ठीक है। कितना है? तीन बटा दो टाइम्स हो जाता है। तो बताओ कि अब ब्याज की वार्षिक दर कितनी है? बहुत ही सिंपल सवाल है, ऐसा ही आपका अगला है <clears throat> जिसमें छह बटा पांच गुना हो जा रहा है। ठीक है, कोई बात नहीं, आप ये समझ लीजिए इस सवाल में बेटा कि एक रुपया आपका था, ठीक है, अगर मैं बोलता हूं एक रुपया आपका डबल हो गया तो दो रुपये बन गए। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ इसमें प्लस एक हुआ तो दो रुपये बनते हैं। <coughs> मैं बोलता नहीं जी मेरा तीन रुपये बन गए, मैंने एक रुपया डाला पर मेरे कितने बन गए? तीन रुपए बन गए। तीन रुपए कब बने? जब मैंने इसको इससे माइनस किया तो पता लगा कि दो रुपए एक्स्ट्रा पड़े। माइनस करके पता लगा ना कि ये एक्स्ट्रा पड़े हैं दो रुपए, तो बने ये तीन रुपए। फिर से बोलता हूं मेरा एक रुपया है, मैं बोलता हूं मेरे छह रुपए बन गए। कैसे बने भाई? तो हमने इन दोनों का डिफरेंस लिया तो हमें पता लगा कितने का डिफरेंस आ रहा है, पांच का। ये जो पांच है वो बना रहा है छह गुना, क्योंकि पांच रुपए एक्स्ट्रा बनेंगे या पड़ेंगे तभी हमारे क्या आएंगे, पैसे आएंगे। ठीक है, तो इसी प्रकार से ये सवाल है कि एक रुपया आपका जो है वो क्या बन गया है, तीन बटा दो। कितना बन गया है? <clears throat> तीन बटा दो। क्या बन गया बेटा? तीन बटा दो। इतना समझ आ गया, ठीक है जी। इसका मतलब इसके अंदर कुछ पड़ा है तो ही उतना आया है। जिस बच्चे को मैथ नहीं आता है वो कुछ नहीं करे, वो three by two minus one कर ले, तो आप एलसीएम ले लोगे तो आपको पता लग जाएगा वन बाय टू पड़ा है, कितना एक्स्ट्रा आया, वन बाय टू आ गया। आई होप कि आपको ये मेरा बात जो है वो इतनी तो क्लियर हो गई होगी। ठीक है जी, इसके आगे चलते हैं क्वेश्चन पे। तो ये जो एक बटा दो है वो क्या चीज है बेटा? वो है ब्याज। क्या है? ब्याज, मतलब एसआई। और आपको एसआई का तो फॉर्मूला पता है, P into R into T over hundred होता है। तो एसआई आ गया आपका एक बटा दो। मूलधन एक रुपया माना है इसलिए एक आ गया। रेट आपको निकालने को पूछा है क्वेश्चन में, दर, वार्षिक दर निकाल के दो बोला, ठीक है, इसलिए रेट वैसा रह गया। टाइम, टाइम इन्होंने दिया होगा पांच साल ओवर सौ। बहुत ही सिंपल सवाल है, अब बस इसको कैलकुलेट कर लीजिए। पांच एक कम पांच, पांच दूनी दस, इससे गया दस, आर इज इक्वल टू दस परसेंट। आई होप कि आपको ये टाइप अच्छे से क्लियर हुआ होगा।
इसी प्रकार से मैं थोड़ा सा जल्दी करूंगा। अब सेकंड क्वेश्चन है, चार साल में साढ़े छः, छः बटा पाँच हुआ, यानी कि एक रुपया जो है वो बन गया छः बटा पाँच। छः बटा पाँच कैसे बना बेटा? वो बना सर एक बटा पाँच अगर उसमें प्लस हुआ है तो बना है। तो ठीक है, वैसे ही करिए, एक बटा पाँच बराबर है एक गुना रेट, टाइम दिया है चार साल बटा सौ। ठीक है जी, पाँच से गया, पाँच दूनी दस, चार एकम चार, चार पंजे बीस, तो रेट कितना आ गया? पाँच प्रतिशत। आई होप कि आपको ये भी अच्छे से जो टाइप है वो अच्छे से परफेक्ट हो गया होगा, जो कि गुणा पर आधारित प्रश्न था। इसी प्रकार से एक और क्वेश्चन देख सकते हो, कोई साधारण ब्याज पर ही है, तीन साल में साधारण ब्याज मूलधन का तीन बटा पांच हो जाता है या हो गया, तो दर ज्ञात करें। सेम सवाल है, देख सकते हो, फिर से समझने की कोशिश करो प्यारे बच्चों। क्या बोल रहा हूं मैं, एक रुपया है हमारा और वो क्या बन गया है तीन बटा पांच। अब एक रुपया तीन बटा पांच कैसे बनेगा कि सर अगर उसमें कुछ प्लस माइनस ही होगा, <coughs> ध्यान से समझिए, तो उसमें क्या ऐसा माइनस हो या प्लस हो, तो आपने कुछ नहीं करना, तीन बटा पांच माइनस एक तो कितना आ गया दो बटा पांच। कितना आ रहा है दो बटा पांच। सभी ध्यान से जो है वो समझने की कोशिश करिए, ठीक है जी। तो दो बटा पांच की वजह से ये तीन बटा पांच जो है वो बन रहा है। तो बेटो कुछ नहीं करेंगे, दो बटा पांच ये लिख दिया, एक ये आ गया, रेट हमें निकालना है, टाइम हमारे पास दिया है, बटा सौ आया गया, पांच से गया पांच दूनी दस, जीरो आ गया, तो रेट कितना आ गया चालीस बटा तीन। कितना आ जाएगा बेटा चालीस बटा तीन। ठीक है, ठीक है। पर इसमें कुछ मिस्टेक हो गई है। इसमें क्या हुआ, इसमें क्या हुआ बेटा, इसमें ये हुआ है इस टाइप में कि जो अब हमारा एक रुपया जो है वो तीन बटा पांच बन रहा था, पर दो बटा पांच नहीं, माइनस दो बटा पांच बन रहा है ये <clears throat> माइनस के दो बटा पांच, और जो कि गलत आ रहा है।
ठीक है, तो आप अब क्या कर सकते हैं, सोचने वाली बात है। फिर से क्वेश्चन को पढ़िए, आराम से ध्यान से पढ़ना है आपने। कोई धन साधारण ब्याज पर उधार दिया गया, तीन साल में उसका साधारण ब्याज मूलधन का तीन बटा पांच हो गया, ब्याज की वार्षिक दर कितनी है? ठीक है, वार्षिक दर कितनी है, क्वेश्चन ये कह रहा है। तो अब क्या करेंगे, अब क्वेश्चन को फिर से पढ़िए। साधारण ब्याज मूलधन का तीन बटा पांच हो गया है, ठीक है, साधारण ब्याज मूलधन का तीन बटा पांच हुआ, इसमें क्या हुआ है? <coughs> इसमें तो इतने गुना हुआ है, मतलब इतने टाइम्स हुआ है, इसलिए ये मेथड कैसे लगा देंगे? ये गुणा पर आधारित प्रश्न थोड़ी हुआ कि ये तीन बटा पांच जो है हो गया है, पर तीन बटा पांच टाइम्स नहीं हुआ है, गुणा नहीं हुआ है। ये कह रहा है कि साधारण ब्याज जो है एस आई वो मूलधन का प्रिंसिपल का तीन बटा पांच हो गया, ये कह रहा है। ठीक है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना प्यारे बच्चों। तो यानी कि S I over P is equal to three over five, ये ब्याज हो गया, ये मूलधन हो गया, ठीक है ना। तो इस प्रकार से होना था, तो ब्याज हो गया तीन, मूलधन हो गया पांच, रेट आपको निकालना, टाइम तीन साल बटा सौ, यूं करना था। पांच से गया पांच दूनी दस, बीस, तीन से ये तीन गया, तो रेट आ गया आपका कितना आ जाएगा बच्चों, बीस प्रतिशत। <clears throat> कितना आ जाएगा जी, बीस प्रतिशत जो है वो इसका रेट आ जाएगा। ये था टाइप। एक और करते हैं इसी टाइप के क्वेश्चन को। क्या कहा है, ध्यान से पढ़ने वाली बात है, जो पढ़ेगा वही बढ़ेगा, ठीक है। कहता है कि ब्याज जो है, यहां से शुरू कर रहा हूं, ब्याज जो है वो उसके एक बटा चार के बराबर हो, हो जाता है। ब्याज जो है वो एक बटा चार हो जाता है उसके, उसके किसके, धन के, ठीक है जी। ब्याज एस आई जो है वो धन के एक बटा चार के बराबर हो जाता है तो इसका मतलब बच्चा ब्याज बटा मूलधन एक बटा चार हो गया, ये ब्याज हो गया और ये प्रिंसिपल हो गया, तो इसलिए एक ये आ गया, प्रिंसिपल चार आ गए, रेट कितना हो जाएगा, रेट कितना हो जाएगा निकालना है सर। टाइम कितना है पांच दिया हुआ बटा सौ, पांच एक पांच, पांच दूनी दस, दस चार एक पांच पांच बीस, तो रेट कितना हो जाएगा पांच परसेंट। कितना हो जाएगा बेटा पांच परसेंट, कितना हो जाएगा पांच, ये वाला पांच, ठीक है, कितना हो जाएगा जी पांच परसेंट। <clears throat> बहुत ही सिंपल सवाल था। बार बार कहूंगा कि क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़ें तो ही आपको ये क्वेश्चन जो हैं वो अच्छे से परफेक्ट होंगे। एक टाइप और कर लेते हैं आज। कोई धन है, धन के सात साल और दस सालों के साधारण ब्याज का अंतर डेढ़ सौ रुपया है। बोल रहा है सात साल और दस सालों का जो अंतर है, यानी कि इन दोनों का जो डिफरेंस है वो डेढ़ सौ रुपया है। कितना है डेढ़ सौ। तो सालों में कितना डिफरेंस है तीन साल का। इसका मतलब तीन साल जो वो डेढ़ सौ के बराबर हुआ, मतलब कि तीन साल का ब्याज डेढ़ सौ मिला, तो एक साल का ब्याज कितना मिला पचास रुपए, ठीक है, क्योंकि पांच तीन पंद्रह। तो हमें पूछा क्या है, धन ज्ञात करें। ओके, ब्याज आपका हो गया पचास रुपए, धन पी निकालना है, रेट पांच साल हो गए, सर टाइम क्या डालें, तो टाइम वो डालना है जितने साल का आप ब्याज ले रहे हो। अब आपने पचास को उठाया है तो एक साल का लिया है, तो इसलिए एक आएगा ओवर हंड्रेड, पांच एक पांच दूनी दस, तो पी इस साइड जाएगा जीरो जीरो, पांच दूनी दस, तो प्रिंसिपल कितना हो जाएगा बच्चों हजार रुपया। कितना हो जाएगा बच्चों हजार रुपया। इसी प्रकार के सवालों के लिए हम आगे भी चलते रहेंगे, बने रहेंगे इसी चैनल पे। तब तक के लिए अपना खास ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।